मेरे दोस्तों, आज हम prashnavali 8.1 का जो NCERT book 10th class का प्रश्न क्रमांक 8 को इस वीडियो के अंदर हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर लेंगे और चैनल को क्या करेंगे तो सब्सक्राइब कर लेंगे। देखिए, यदि थ्री कॉट ए बराबर फोर तो जांच कीजिए कि इतना बराबर इतना है या नहीं, ठीक है। एल एच एस और आर एच एस को, इसको क्या कहा जाएगा, इसको एल एच एस कहा जाएगा बराबर इसको आर एच एस। सिद्ध करके देखना पड़ेगा कि दोनों का मान, दोनों का वैल्यू बराबर आता है या नहीं आता है। दोनों का वैल्यू है हमें बराबर करना है। सबसे पहले हमें प्रश्न क्या दिया है, प्रश्न दिया थ्री कॉट ए बराबर चार, ठीक है। तो ये क्या है, कॉट के ये गुना में है और ये बराबर में है अंक, तो इसको लिखना पड़ेगा कॉट ए बराबर क्या लिखेंगे हम, चार और बट्टे में यहाँ ये तीन लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम एक फिगर को पहले सबसे पहले ड्रॉ कर लेंगे, जो कैसे, तो यहाँ हम एक समकोण त्रिभुज बना लेंगे और लिखेंगे ए बी सी, ये हम यहाँ लिख लेंगे, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे कि एक सूत्र का जरूरी होता है। सूत्र का जरूरी ये हो जाता है यहाँ पर कि पंडित बड़ी प्रसाद बट्टे हर हर बोल, ठीक है। ये एक सूत्र आपको याद रखना है कि यहाँ से साइन कॉस टैन, ठीक है, इसका उल्टा नीचे क्या हो जाएगा, कॉट हो जाएगा, यहाँ सेक हो जाएगा, यहाँ कॉसेक हो जाएगा, ठीक है। तो इसको याद रखेंगे, साइन बराबर क्या होगा, तो पी से परपेंडिकुलर, एस से हाइपोटेनस, ठीक है। तो ये परपेंडिकुलर लंब को कहा जाएगा, इसको कहा जाता है, ठीक है, इसको परपेंडिकुलर कहा जाता है जिसको लंब बोला जाएगा, ठीक है। इसको क्या बोला जाएगा, इसको हाइपोटेनस, जिसको क्या कहा जाएगा, इसको कर्ण बोला जाएगा, और ये बेस हो जाएगा जिसको क्या बोला जाएगा, आधार बोला जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से ये सूत्र के उपयोग से और ये ट्रिक के माध्यम से हम क्या करेंगे, ये सारी चीज को याद रख लेंगे। तो साइन थीटा बराबर अगर बोलेंगे तो क्या, परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेनस, तो क्या होगा, लंब बटे कर्ण हो जाएगा। इसी तरह से कॉस का, यहाँ से हम क्या करेंगे, इसे ट्रिक के माध्यम से याद कर लेंगे, या नहीं तो इसे इस तरह से ही अपना रट लेंगे। तो यहाँ हमको क्या है, कॉट का है, तो कॉट का क्या है, तो यहाँ हम कॉट का देख लेंगे, आधार मतलब बी और बट्टे लंब किसको, तो पी, तो क्या दे दिया बी बट्टे क्या दे दिया हमको, पी हमको पता हो गया। अब यहाँ हम देख लेते हैं कि यहाँ हमको कॉट का क्या हो गया, आधार और बट्टे लंब हो जाता है, मतलब बी और बट्टे क्या हो गया, पी, बी और पी हमको पता है, ठीक है। तो हमको क्या नहीं पता है, बी का मतलब यहाँ फोर हो गया पता, और बी का मतलब हो गया यहाँ हमको थ्री पता हो गया। तो अब हमको क्या नहीं पता है, तो कर्ण हाइपोटेनस नहीं पता है, तो लिखेंगे क्या, पाइथागोरस, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय, प्रमेय से, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय से। तो क्या निकालना है हमको, कर्ण बराबर निकालना है। तो लिखेंगे कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होगा, तो लंब स्क्वायर और जोड़ क्या हो जाएगा, आधार का ऐसे स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ हम चलेंगे तो लिखेंगे क्या, कर्ण क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा हमको ए सी, तो यहाँ लिखेंगे ए सी का स्क्वायर बराबर लंब क्या पता हो गया हमको तीन का ऐसे स्क्वायर लिखेंगे और जोड़ आधार हो गया चार, तो ऐसे स्क्वायर लिखेंगे। फिर यहाँ पर क्या लिखेंगे, ए सी का स्क्वायर बराबर क्या होगा, तीन का स्क्वायर नौ हो गया और जोड़ चार के स्क्वायर क्या हो जाएगा सोलह। इस तरह से हमें क्या लिखेंगे यहाँ पर ए सी का स्क्वायर बराबर क्या होगा, सोलह नौ यहाँ पच्चीस हो गया, ठीक है। तो ए सी बराबर हमको क्या होगा, ए सी बराबर होगा रूट अंडर पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो इस तरह से अगर हम देख ले तो यहाँ पर हमको कर्ण अब कितना पता चल गया, तो यहाँ हमको पाँच हमको पता चल गया, ठीक है। तो इस तरह से हमको लंब पता चल गया तीन, तीन आधार पता चल गया चार, कर्ण पता चल गया पाँच, ठीक है। तो यहाँ हमको एल एच एस दिया है कितना, एल एच एस सबसे पहले हमको तोड़ना पड़ेगा, एक माइनस टेन स्क्वायर ए बटे एक प्लस टेन स्क्वायर ए। तो यहाँ हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लिख लेते हैं, अब एल एच एस लिखते हैं, ठीक है। अब एल एच एस से, ठीक है, एल एच एस से तो हमको दिया क्या, यहाँ पर एक माइनस टेन स्क्वायर ए और बटे क्या दिया, one plus tan square A, ठीक है। अगर इसको लिखे तो क्या होगा, वन माइनस टेन का क्या हो जाएगा, तो टेन का यहाँ अगर हम वैल्यू देखें तो यहाँ हम लिख सकते हैं क्या, टेन का लंब बटे आधार हो जाएगा। तो यहाँ हम लिख लेंगे, यहाँ क्या लिखेंगे, लंब बटे आधार का ऐसे होल स्क्वायर और बटे में क्या लिखेंगे, वन प्लस लंब बटे आधार का ऐसे हम होल स्क्वायर लिख लेंगे, ठीक है। अब इसके बाद हमें करना क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर लिखेंगे एक माइनस, अब यहाँ देखेंगे लंब, लंब का मान कितना पता है हमको तीन और बटे आधार का मान कितना पता है तो चार, इसका होल स्क्वायर ऐसे हो जाएगा, फिर बटे वन प्लस लंब का मान थ्री पता हो गया और आधार का मान चार, ऐसे हम होल स्क्वायर लिख लेंगे, ठीक है। फिर बराबर हम ऐसे करेंगे तो एक माइनस तीन का स्क्वायर क्या होगा नौ और चार के स्क्वायर सोलह बटे, फिर लिखेंगे एक प्लस तीन का स्क्वायर नौ, चार के स्क्वायर सोलह। अब इसके नीचे नहीं कुछ तो एक, इसके नीचे नहीं भी कुछ तो रहेगा तो एक। अब क्या करेंगे, इसको हम बटा भर के क्या कर लेंगे, घटाव कर लेते हैं सोलह, सोलह एकम सोलह और माइनस नौ बटे क्या होगा यहाँ पर सोलह एकम सोलह, तो सोलह और प्लस यहाँ नौ, ठीक है, ऐसे हो गया। अब यहाँ हम क्या कर लेते हैं, यहाँ जब हम लिखेंगे बराबर, ठीक है, तो अब क्या होगा, सोलह में से नौ जाएगा, क्या बचेगा सात और बटे सोलह, और फिर यहाँ हम लिखेंगे इसको सोलह नौ कितना होगा पच्चीस, और बटे में क्या हो गया सोलह। अब क्या लिखेंगे सात बटे सोलह और गुने इसको हम उल्टा लेंगे तो सोलह और बटे क्या लिखेंगे पच्चीस, तो क्या होगा सोलह से सोलह कट जाएगा, तो क्या हो गया सात और बट्टे यहाँ हो गया क्या पच्चीस हो गया। ये किसका वैल्यू हो गया, तो ये हो गया हमको एल एच एस का हो गया। ठीक है, अब हमको निकालना है क्या, अब हमको आर एच एस निकाल करके देखना है कि आर एच एस हमको अब कितना आ रहा है। ठीक है, तो आर एच एस यहाँ पर हम देख लेते हैं अब निकाल करके, तो आर एच एस हम यहाँ निकाल के देखेंगे अब। ठीक है, तो हमको तो एल एल एच एस बराबर क्या पता चल गया सात बटे हमको पच्चीस। अब हमको क्या निकालना है, अब हमें निकालना है आर एच एस से, आर एच एस से। ठीक है, तो आर एच एस है हमें कितना पता, तो आर एच एस पता है कॉस स्क्वायर ए और माइनस साइन स्क्वायर ए। ठीक है, तो कॉस का मान क्या होता है, तो यहाँ चार्ट शीट से हम देख लेंगे, कॉस का आधार बटे क्या होगा कर्ण, तो यहाँ हम लिखेंगे आधार बटे कर्ण का ऐसे हो जाएगा क्या स्क्वायर हो जाएगा यहाँ, और इसके बाद माइनस साइन का क्या हो जाएगा, तो साइन का हो जाएगा लंब और बटे यहाँ क्या हो जाएगा कर्ण, इसका क्या हो जाएगा यहाँ स्क्वायर। अब हमें क्या करना है, यहाँ से अब हमको देख लेना है कि इसका मान कितना आ रहा है। तो यहाँ हमको क्या आ गया कि आधार पहले, तो आधार का मान चार आ गया और कर्ण का मान कितना आ गया पाँच, इसका ऐसे होल स्क्वायर लिखेंगे, फिर माइनस लंब का मान थ्री हो गया, कर्ण के मान पाँच, इसका हम ऐसे स्क्वायर लिख लेंगे। ठीक है, अब इसे क्या करेंगे हम यहाँ पर बटा पर का जोड़ कर लेंगे, तो चार का स्क्वायर हो गया सोलह बटे पच्चीस और माइनस तीन का स्क्वायर नौ बटे पच्चीस। अब बराबर क्या होगा, एलसीएम इसका पच्चीस, तो सोलह माइनस नौ बराबर क्या होगा सात और बटे में पच्चीस। तो इसीलिए हम क्या लिखेंगे अब एल एच एस बराबर क्या होगा आर एच एस हो गया। क्यों, क्योंकि एल एच एस का मान सात बटे पच्चीस आ गया और आर एच एस का मान भी सात बटे पच्चीस आ गया। तो यहाँ क्या हो गया, इस तरह से प्रूव्ड हो गया। तो दोस्तों आप इसे क्या करेंगे, इसे आप स्क्रीनशॉट मार लेंगे, क्योंकि जब तक आपको समझ में नहीं आता है तब तक आप इसे क्या करेंगे तो इसे देखते रहेंगे और चैनल को क्या करेंगे तो सब्सक्राइब कर लेंगे।